आनी बुढ़े भिखारी, हर दिन एक भिखारी दरवाजी के पास आकर भीख मांगता था और घर का मालिक हमेशा घर के बाहर आते ही उसे देखकर फिर जाया करता, कई बार उसके लिए गालिया भी बगता, वो कहता तु जिंदा ही क्यों है, पुरी जिंदगी ऐसे ही भीख मा बैठा है, और कभी-कभी उस भिखारी को गुष्य में वह धक्का भी मार दिया करता, इतना कुछ हो जाने के बाद बावजूद अधिकारी के मुझ से सिर्फ यही निकलता कि भगवान भगवान तुम्हारे पापों को माफ करे, एक बार सेठ को धंदे में बड़ा नुक्स कि खबर मिली, सेठ बहुत परशान था की, तभी उसके दरवाजे पर वही विखारी आया, गुष्य में अपना आपक होते हुए, सेठ ने उस विखारी को पत्थर दे मारा, पत्थर लगने के कारण विखारी का सर फुट गया, और उसके सर से खोन बहने लगा, फिर भी दर सेठ सोच में पढ़ गया, विखारी को पत्थर मारा, फिर भी उसने सिर्फ प्रार्थना की, सेठ का गुष्या, सांत हुआ, सेर का मन, सांत हुआ, विखारी का रहस्य जानने के लिए, सेठ ने विखारी का पीछा करना शुरू कर दिया, विखारी जहां जहां जाता, सेठ उसके पीछे जाता, सेठ ने देखा कि कोई उसको खाना देता, कोई उसको मारता, कोई अपमानित करता, तो कोई गाली देता, लोग विखारी के साथ चाहे जैशा बेभार करते, लेकिन विखारी सब के लिए एक ही प्रार्थना करता, भगवान तुम्हारे पाप माफ करे, अ उस पुरानी तूटी हुई खटियां पर एक बुढ़ी अवरत लेटी हुई थी, काफी कमजोर और बिमार लग रही थी, वह विखारी की पत्नी थी, अपने पती का वापस आता देख, वह खाट से उठ खड़ी हुई, पत्नी ने अपने पती के भीख वाले कटोरे में देखा उसमें शिर्फ आधी बासी रोटी थी, उसे देखकर वह बोली, आज बस इतना ही मिला, और हाँ, आपके सिर से खुन निकल रहा है ये, चोट कैसे लगी, बुढ़ा विखारी बोला, आज बस इतना ही मिला, किसी ने कुछ दिया ही नहीं, सब ने गालिया दी, और एक नए पत्थर भी फेकना, इसलिए मेरा सर फट गया, एक गहरी ठंडी सांस लेकर, बुढ़ा विखारी फिर से बोला, यह मेरे ही पापो का फल है, तुम्हें याद है, कुछ सालों पहले, हम कितने अमीर थे, क्या कुछ नहीं था, हमारे पास हर चीज की जरूरत से ज्यादा थी, लेकिन हमने कभी दान नहीं किया, और उससे भी बुरा हमने उस अंधे विखारी के साथ किया, जो हमारे द्वार पर भीख मांगने आया करता था, बुढ़ी पत्नी की आखों में आशू आ गए, वह बोली हाँ, हम उस बेचारे अंधे के साथ बहुत बुरा करते थे, उसका मजा कुडाया करते थे, और कभी कभी मारा भी करते थे, मैंने कभी उसको रास्ता नहीं दिखाए, एक बार मैंने उसके मुह पर मिटी भी फेकी थी, और वह हमेशा दूखी होकर यही कहता कि भगवान तुम्हें तुम्हारे किये की सजा देगा, भगवान तुम्हारे मैं हमेशा उसके लिए प्रार्तना करता हूँ, मैं नहीं चाहता कि कोई भी हमारे जैसे जिन्दगी का अनुभाव करे, किसी की भी हमारे जैसे दुखों का सामना करना पड़े, वो नहीं जानते कि वो कितना बड़ा पाप कर रहे हैं, इसलिए अंजाने में हुए पाप की ऐसी सजा किसी को भी मिले मैं नहीं चाहता, सेठ वहीं पर छूपकर यह सारी भाते सुन रहा था, अब उसे सब कुछ समझ में आ गया था, विखारी और उसकी पतनी ने वह आधी रोटी मिल बाट कर खाए और भगवान को धन्यवाद बोलकर सो गया, अगले दिन बड़ा व माफ कर दीजे बाबा, उसे बहुत बड़ी गलती हो गई, बुढ़ा विखारी बोला भगवान तेरा भला करे, इतना कहकर वह आगे निकल गया, इस कहानी से जो सीख लेने लाइक है वह बड़ी ही सिंपल है, या आदमी चाहे किसी के बारे में बुरा कहे या भला करे, लेक के लिए जब किसी के लिए कुछ भी करो, तो अच्छा ही करो, तो नमस्कार दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, जय हिन, जय हिन, जय हिन.